Good morning everybody. तो हम लोग फिर आज चलते हैं प्लस टू के बुक्स के सिलेबस को समझाते हुए, उससे पूर्ण सिलेबस की थोड़ी चर्चा करेंगे। इन बुक्स के सिलेबस को समझाते हुए, इसके क्वेश्चन पैटर्न को समझाते हुए, मार्किंग स्कीम को समझाते हुए, तब हम लोग बुक में जोर डालेंगे। यूँ 10 जून से मैंने कहा था किताब की ऑनलाइन क्लासेस, लाइव क्लासेस होगी तो रेगुलर वे में होगा। कारण है सारे रूटीन्स आप सोचते हैं एक महीना के अंदर हो जाए, इम्पॉसिबल है, क्योंकि सेशन बनी हुई है 10 से 11 महीने की, तो कम से कम 6-7 महीना तो चाहिए। अब आप आइए, क्योंकि आपके दो दो बुक्स हैं, ग्रामर के टॉपिक्स हैं 17-18, उसके बाद ट्रांसलेशंस हैं, राइटिंग एबिलिटी है, सारी चीज़ के लिए आपको सब रखनी है। मैंने एक लेसन मात्र पढ़ाया है स्टोरी ऑफ इंग्लिश में, बाकी बाकी है। आज सारे लेसन्स का दर्शन करेंगे और तब बारी बारी से हम लोग लेंगे। अभी एक दो हम लोग 10 तारीख के अंदर लेंगे और उसके बाद रूटीन आपकी प्रॉपर वे में प्लस टू के लिए अलग लाइव क्लासेस चलेगी, स्पोकन के लिए अलग लाइव क्लासेस चलेगी, बेसिक प्लस स्पोकन के लिए, और कॉम्पिटिटिव इंग्लिश के अलग। तब हिंदी भी हम 10-15 तक आपको चालू करवा देंगे। उसके बाद साइंस की जरूरत पड़ेगी तो क्रैश कोर्स टाइप का हम हर एक चीज़ देंगे, या fast track course, all, all subjects हम लोग देंगे, जैसे कि physics, chemistry, maths, bio, English, Hindi तो रहेगी ही। ये सारे विषय की हम लोग धीरे धीरे बाहर उठाएंगे। फर्स्ट मंथ में थोड़ी सब रखनी पड़ती है, राइट ना। तो हम लोग आते हैं syllabus plus two Bihar board के लिए, स्टेट बोर्ड के लिए 100 मार्क्स की अब हो गई है। पहले 152 पेपर्स अलग अलग होते थे, 50 हट गई इसी साल से, उसके जगह पर 100 मार्क्स का हिंदी मस्ट हो गया, कंपलसरी हो गया। भाषा में फेल नहीं करनी है, ये देखना है, भाषा में फेल बराबर फेल, इसलिए ग्रेस भी भाषा में नहीं दी जाती है। भाषा में ठीक से थोड़ी मेहनत करेंगे, मार्क्स अच्छे होंगे। इस बार भी आपने देखा है, अगर पिछले बार भी देखा, कई एक सालों का रिकॉर्ड है। तो भाषा में थोड़ी सी मेहनत लगेगी लेकिन मार्क्स अच्छे आएंगे। आइए हम लोग सिलेबस को समझें। कुल 7 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव्स को छोड़ के सेक्शन बी में। दो सेक्शन में बटा होता है, उसको प्रारूप में हम बता, बताएंगे। सेक्शन ए ऑब्जेक्टिव्स के लिए होते हैं। इस ऑब्जेक्टिव्स में 60 क्वेश्चंस होंगे, 50 का जवाब देना होता है, मात्र 50 का। उन 60 में 60% ग्रामर प्लस वर्ड से होते हैं क्वेश्चंस और 40% बुक से। बुक में भी 3 भाग हो गए, रेनबो में 2 भाग, प्रोज एंड पोएट्री और एक है स्टोरी ऑफ इंग्लिश की अलग किताब है। इन तीनों से ऑब्जेक्टिव्स होंगे। एक एक चैप्टर पर 10, 12, 15, 20 ऐसा जो ऑब्जेक्टिव बनेगा वैसा हम बनवाते जाएंगे। किसी लेसन से एक पूछता है।
किसी से दो कभी कभी, तो क्वेश्चंस आपके छूटेंगे नहीं। बिल्कुल धैर्य के साथ आप पढ़ेंगे। जिसमें साठ क्वेश्चन है साठ भी हम बताते चलते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन जिसमें होगा लॉन्ग क्वेश्चन अलग से हम बताएंगे। लॉन्ग क्वेश्चन के ऑप्शंस में भी आपको मैचिंग टेस्ट दी जाती है और मैचिंग टेस्ट के भी अलावे एक ट्रांसलेशन दी जाती है। यदि आप ट्रांसलेशन और मैचिंग टेस्ट बना लेते हो तो ज़रूरत नहीं है कि प्रोज के समरी को लिखें, ज़रूरत नहीं है कि स्टोरी ऑफ इंग्लिश के लॉन्ग क्वेश्चंस को लिखें, ये दोनों से आप बच सकते हैं। पोएट्री सेक्शन को ज़्यादा देखना है क्योंकि पोएट्री से बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे, मैचिंग टेस्ट भी बनेंगे, शॉर्ट क्वेश्चंस भी बनेंगे, एक्सप्लेनेशन भी बनेंगे, समरी भी बनेंगे, और इस एक पोर्शन को आप ठीक कर लेते हैं इधर भीड़ कम पड़ेगी। इसलिए मार्क्स लेना भी एक कला है, कैसे मार्क्स आए, कैसे पूरा हो, इस पर फोकस करेंगे। और ग्रामर के चैप्टर को पूरा धोएंगे, वर्ड्स के चैप्टर को धोएंगे, जो कि सिक्सटी परसेंट ऑब्जेक्टिव उसी से रहेंगे, फोर्टी परसेंट ही बुक से ऑब्जेक्टिव रहते हैं। तो ध्यान दें, सिलेबस को एक नज़र हम लोग देखें थोड़ा सा। English hundred marks B S B plus two के लिए फिफ्टी मार्क्स के ऑब्जेक्टिव होते हैं। इन ऑब्जेक्टिव में सिक्सटी क्वेश्चंस दिए जाते हैं, लेकिन सिक्सटी में से आपको फिफ्टी ही कोई भी चूज करके बनाना है। इन टेन क्वेश्चंस आप छोड़ सकते हैं। जो भी मान लो कोई किसी का नरेशन बारी लगा, किसी कॉम्बिनेशन बारी लगा, किसी फ्रेज में आप लटक गए, किसी बुक के एक आध क्वेश्चन लटक गए, और दस क्वेश्चन छोड़ना है, इसलिए अभी तो ऑप्शन ही ऑप्शन है, ठीक है ना। सिक्सटी में से फिफ्टी देना है, फिफ्टी आउट ऑफ सिक्सटी, सिक्सटी में से फिफ्टी ही जवाब देने हैं, टेन छोड़ने हैं। अब इसमें ऑब्जेक्टिव्स जो आएंगे सिक्सटी क्वेश्चन किससे, ग्रामर प्लस वर्ड से थर्टी सिक्स यानी सिक्सटी परसेंट, एंड बुक्स से ट्वेंटी फोर, इक्वल टू दोनों करोगे तो सिक्सटी क्वेश्चन हो जाएंगे, लेकिन जवाब आपको कितने देने हैं, फिफ्टी। ध्यान दें बुक्स में दो बुक आपको पढ़ने पड़ेंगे, rainbow part two, part one eleventh के लिए था और पार्ट टू। ग्रामर ट्रांसलेशन लगभग लगभग सेम है, एक कॉम्बिनेशन भाग जाती है इसमें प्लस टू में, कुछ फ्रेजेज वगैरह, बाकी तो सब प्लस वन और प्लस टू की ग्रामर एक ही है, है ना, ट्रांसलेशन एक ही हैं, बस बुक्स में अंतर हो जाती है। बहुत तकलीफ उठाने की जरूरत नहीं कि जब मैं खड़ा हो गया हूँ इंग्लिश में दिक्कत नहीं दूंगा। मेरी क्वेश्चन वैसे भी आप कहते हो कि आपकी सर क्वेश्चन लड़ जाती है, ये तो मामूली सी बात है, ये कोई बड़ी बात नहीं है, चौबीस साल का रिकॉर्ड है। अब आ जाइए, सबसे पहले हम देखते हैं रेनबो पार्ट टू और स्टोरी ऑफ इंग्लिश। ये जो भी है आपके पास प्रॉब्लम, वो नो प्रॉब्लम में बदल जाएगा, इसके लिए हम खड़े हैं। अब आइए, सब्जेक्टिव भी फिफ्टी परसेंट आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इन क्वेश्चंस में एसेज, नंबर दो लेटर एप्लीकेशन, कॉम्प्रिहेंशंस, ये सब आपका क्या हो गया राइटिंग एबिलिटी में और रीडिंग एबिलिटी में। रीडिंग आइटम्स में हो गया कॉम्प्रिहेंशन या पैसेज पढ़ के जवाब देना उसमें से ढूंढ करके। राइटिंग एबिलिटी में लेटर एप्लीकेशन हम लिखना सिखाएंगे आपको, कैसे कैसे लिखते हैं, कौन कौन से गेस में पूछे जाते हैं, कैसा प्रारूप होना चाहिए लेटर्स का, कहाँ से शुरू करना है, कहाँ अंत करना है। एसेज के टॉपिक्स हम देंगे, उसको बताएंगे कैसे लिखी जाती है। ट्रांसलेशन के जरिए सब चीज़ को आप सोल्व करेंगे। ट्रांसलेशन इसलिए बार बार कहते हैं बहुत मजबूत कीजिए। स्ट्रक्चर ही है जो भाषा की पावर को बढ़ाएगी। स्ट्रक्चर्स के बिना सब चीज़ सुना सुना होगा। स्ट्रक्चर्स, टेंसेस एंड वर्ड्स, इस पर ज़्यादा आप अमल करेंगे भाषा की पकड़ या भाषा के निखार चाहते हैं तो। आप देख रहे हैं एसेज पांच में से एक ही लिखना है, पांच पांच टॉपिक में एक लिखना है, कोई भी एक लिखो। ये एट मार्क्स के रहते हैं। लेटर एप्लीकेशन फाइव मार्क्स के रहते हैं। ये सब आउट ऑफ बुक हुए, एबिलिटी चाहिए आपकी। कॉम्प्रिहेंशंस आउट ऑफ बुक रहते हैं, कोई भी कहानी का एक भाग दे देगा उसके अंदर आंसर्स होती है। प्रेसिज में भी यही होता है, कोई भी कहानी का टुकड़ा रहेगा, अब उसको छोटा करके लिखना है एक तिहाई में, तो वो अथवा में रहता है। कॉम्प्रिहेंशंस बना लो तो प्रेसिज नहीं, प्रेसिज बना लो कॉम्प्रिहेंशन नहीं, ठीक है ना। अब हम लोग देखते हैं बुक से। बुक से एक्सप्लेनेशन होंगे प्रोज में से और पोएट्री दोनों में से। प्रोज में से और पोएट्री में से चार चार आपको दिए जाते हैं, चार अध्याय से। कोई कविता का तीन चार लाइन दे देगा, दो लाइन दे देगा, एक लाइन दे देगा, कहेगा एक्सप्लेन करो, these lines have been taken from. और उसकी कविता के नाम देंगे, पोएट का नाम देंगे और फिर उसका वर्णन करेंगे। इसी तरह प्रोज सेक्शन से भी ये सब हम कला सिखाएंगे, क्वेश्चंस करवाएंगे। बुक्स मटेरियल भी पंद्रह जून के बाद मिलेगी, तब परिपूर्ण आपकी होगी। आप सोचते हैं बिना बुक के भी पूरा हथियार लेकर के चले जाएं, बड़ी मुश्किल है। सभी नोट्स आपको मिलेंगे, एक्सप्लेनेशन वगैरह, शॉर्ट क्वेश्चंस, वर्ड्स वगैरह सब। तो आज बढ़िया से इसको समझते हुए तब आगे भागेंगे हम लोग, एक एक लेसन को लेंगे, बारीकता से चलेंगे। बहुत लोग क्वेश्चंस करते हैं, सर क्या पूछेगा, कैसे पूछेगा, मैंने बता दिया। एक्सप्लेनेशन का मतलब व्याख्या होता है, दो लाइन को थोड़ा फैला करके व्याख्या करके वर्णन करके वर्णन करके बढ़ाना है। तो प्रोज में चार रहेंगे, चार में से एक लिखना है, वन आउट ऑफ फोर। पोएट्री में भी चार में से एक लिखना है, यानी चार चार ऑप्शन से एक एक चुनना बड़ी भारी बात नहीं है। चार चार मार्क्स के रहेंगे, एक प्रोज से लिखना है, एक पोएट्री से, आठ नंबर की ये भी हो गए। साठ क्वेश्चंस हमारे तीनों सेक्शन से दिए जाते हैं, मुख्य रूप से पोएट्री एंड प्रोज। इनसे आप साठ क्वेश्चंस लेंगे। एक दो कभी कभी आपको स्टोरी ऑफ इंग्लिश से देता है, कभी कभी एक देता है, कभी दो, कभी तीन, कभी कभी आठ में नहीं भी देता है, इस बार भी नहीं दिया था। तो ये साठ स्टोरी ऑफ इंग्लिश से बहुत कम क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक ना। लेकिन देखना तो है। लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए आपको बहुत उपाय है। लॉन्ग में ही डरते हैं आप लोग। अरे पोएम देगा तीन से चार ऑप्शन, उसमें से एक समरी लिखना है। पोएम मीन्स पोएट्री। प्रोज गद्य भाग, ये गद्य भाग में क्या क्या होते हैं? गद्य भाग में एसेज होंगे पढ़ने वाले, गद्य भाग में आपको स्टोरीज होंगे, गद्य भाग में स्पीच होंगे, गद्य भाग में ही आपको एक ड्रामा है, शादी के प्रस्ताव, मैरिज प्रपोजल, बहुत ही अच्छी ड्रामा है।
रशियन राइटर ने लिखा उसे, और बहुत ही मार्मिक, बहुत ही हंसने वाला कॉमेडी है, आप सुनेंगे बहुत आनंद आएगा, खास करके मेरे से। आइए हम लोग देखते हैं, ये तीन लॉन्ग जो देगा, तीन चार पोएम में से एक लिखना है, तीन चार प्रोज का टाइटल दे देगा, एक समरी लिखना है। तो पोएम की तैयारी आपने बढ़िया से यदि कर लिया तो प्रोज की आप समरी छोड़ सकते हैं। फिर तीन चार आपको रहेगा, तीन कम से कम क्वेश्चन सी में स्टोरी ऑफ इंग्लिश से उससे एक देना है। ओ सर तीनों किताब से एक एक लॉन्ग देना है, जी हाँ, लेकिन आप दो किताब के लॉन्ग को छोड़ सकते हैं। मान लीजिए पोएम से आपने दे दिया, पोएट्री के समरी लिख दिए, तो प्रोज के समरी लिखने की जरूरत नहीं है, स्टोरी ऑफ इंग्लिश के लिखने की जरूरत नहीं। फिर, फिर सर दस नंबर तो मेरा कम हो जाएगा, पाँच ही नंबर आप करवा रहे हैं पोएट्री से, जी नहीं। उसके बाद रहता है Matching Test, पाँच नंबर, जो आज हम दस नाम आपको देंगे पोएट्री और दस नाम उसके पोएट, उसको आप रट लें, उसी में से पांच साइंस कॉमर्स वाले को पूछेगा और पांच आर्ट्स वाले को, उसी दस से एवरी ईयर, क्योंकि टाइटल से ही पूछता है। तो दस आपके पाठ्यक्रम में, सिलेबस उसके अंदर से ही रहता है, दस रटने में बड़ी सी बात नहीं है। पांच नंबर का Matching Test भी आपका खत्म हो जाएगा। प्रोज के नाम उसके राइटर्स को भी देखेंगे, उससे दो तीन आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सोल्व करने में मदद मिलेगी। साथ ही वह लेसन क्या है, ऑप्शन में देगा स्पीच है या स्टोरी है या एस्से है या ड्रामा है, वो भी आपकी जानकारी रखनी पड़ेगी। तो ऑब्जेक्टिव्स में वो भी काम, काम आएंगे। हमें एक एक चीज़ को लेना है। आज पांच नंबर आपके मैचिंग भी हो जाएंगे, सिलेबस भी हो जाएंगे, और कविता के जो शुरुआत करेंगे हम लोग उसके लिए कुछ शब्द भी दे देते हैं। तो ये पहली कविता जो आप पढ़ेंगे sweetest love I don't go, उसमें ओल्ड इंग्लिश का यूज काफ़ी है, लगेगा जगह जगह मिसप्रिंट है, ये मिसप्रिंट नहीं है, सोलहवीं शताब्दी के शब्दों को लिया गया। आपने गाना सुना होगा, why this Kolaveri Di, moon background white white, white background लाइटे लाइटे, ये इस तरह का गाना जो था, ये लाइटे वाइटे क्या है, ओल्ड इंग्लिश का टोन है, अब लाइट होता है। इस हम दिखाएंगे अभी स्वीटेस्ट लव का कुछ शब्द को, उसको एक सप्ताह में आप देखिएगा तो एक सप्ताह के बाद उसको पढ़ाएंगे। तब तक इस बीच में कल या परसों हम लोग क्लासेस लेंगे तो एक तब तक छोटी कविता मार देंगे ताकि उसको पकड़ना सीख जाइए, एक्सप्लेनेशन करना सीख जाइए, उसके ऑब्जेक्टिव्स को देख लीजिए, और तब सीरियल वाइज सभी कविता बारी बारी से आपके होते रहेंगे। दो दो कविता पर एक प्रोज भी ले चलेंगे, कभी कभी एक ड्रामा, एक कहानी, स्पीच, ये सारे चीज़ को हम लोग लेते चलेंगे ताकि आपको दिक्कत ना हो। कहीं दिक्कत नहीं होगी। हाँ, थोड़ी सी दिक्कत है, आपके पास प्रैक्टिस करने के लिए बुक नहीं है, मटेरियल्स नहीं है, ऑब्जेक्टिव सीट होगा, आप बनाएंगे और सब्जेक्टिव के पॉइंट्स को हम बोर्ड पर करवा देंगे। बोर्ड पर सारी किताब को लेना बड़ी मुश्किल है ना, लेकिन उसके थीम को ले सकते हैं, उसके समरी को ले सकते हैं, मेन पॉइंट्स को ले सकते हैं, क्वेश्चन आंसर को ले सकते हैं, ऑब्जेक्टिव के पॉइंट्स को ले सकते हैं। यानी आपके प्रॉब्लम समाप्त हो जाएंगे, नो प्रॉब्लम होंगे। रीडिंग के लिए लाइनिंग बचेगी, या तो ऑफलाइन क्लासेस में या फिर लाइव क्लासेस में वो भी समाप्त हो जाएगा। आइए हम लोग देखते हैं लॉन्ग क्वेश्चन के प्रोज, पोइट्री और स्टोरी ऑफ इंग्लिश में से एक एक देने हैं। यदि आप पोइट्री का जवाब दे दिए, प्रोज नहीं देना है, स्टोरी ऑफ इंग्लिश से बचने के लिए क्या है, तो दो विकल्प हैं। मैचिंग, मैच कर लेंगे, पांच नाम कविता का और पांच पोएट का, बस दस में से ही पूछता है। आप ये कर लें, सॉलिड फाइव मार्क्स इसके इक्विवेलेंट हो गया। इसके इक्विवेलेंट में ट्रांसलेशन रहता है पाँच, और ट्रांसलेशन बहुत ही हल्का रहती है एकदम, मतलब समझते हैं कि टेंस बेस्ड या फिर is are am was were has have had बताए थे, जाना है, खाना है, लेना है, चाहिए, सकना, ये सब हम पढ़ाएंगे। ये सब सवा महीना के अंदर का डोज है, वो सब ट्रांसलेशंस को आप देखते रहेंगे, उसी में से पूछा जाता है। सिंपल सिंपल, तो सिंपल करने के लिए आप तैयार हैं ना? जी आप तैयार हैं, हम तैयार हैं, दोनों आदमी तैयार हैं, समझिए दोनों आदमी का नौका पार है, ठीक ना। तो सेवन क्वेश्चंस आपके सब्जेक्टिव में पूछे जाएंगे, ऑब्जेक्टिव में साठ में से पचास जवाब देना है, सेक्शन बी में सब्जेक्टिव्स रहेंगे। सेवन क्वेश्चंस में कौन कौन, पहला मान लीजिए एसे है, दूसरा पोएम से या पोएट्री से आपको एक्सप्लेनेशन चार में से एक जवाब देना है, तीसरा प्रोज में से चार में से एक एक्सप्लेनेशन जवाब देना है, एक्सप्लेनेशन व्याख्या करना है, चौथा लेटर या एप्लीकेशन रहेगा, नंबर हो सकता है आगे पीछे हो चुकी दस सेट बनती है, इसी को ऊपर नीचे कर दिया जाए, एक को दो, दो को तीन, तीन को चार, ठीक ना। तो लेटर एप्लीकेशन में से एक लिखने दो क्वेश्चंस रहेंगे। पांचवी दस क्वेश्चन रहेंगे शॉर्ट, शॉर्ट का मतलब पोएम से, प्रोज से एंड स्टोरी ऑफ इंग्लिश से, कुल मिलाकर दस, किन्हीं पांच का जवाब देना है। मान लो पोएट्री सेक्शन पर हम बल लगा रहे हैं, जोर दे रहे हैं, क्यों? क्योंकि उससे मैचिंग भी रहेगा, एक्सप्लेनेशंस भी रहेंगे, समरी भी लिख लोगे, हल्का रहेगा, एक ही पद्धति पर चलोगे, और शॉर्ट क्वेश्चंस भी तीन चार बन जाएंगे, एक दो प्रोज से बना लेंगे या स्टोरी ऑफ इंग्लिश से, जो आपको दोनों सेक्शन में अच्छा लगे। मैं पढ़ाऊंगा पूरा, एक भी किताब नहीं छोड़ूंगा, एक लेसन्स भी नहीं, लेकिन आपको ध्यान से देखना होगा जो कुमार फंडा को लेते कितना है, करते कितना है। यदि आप में लेने का दम है, हमें देने का जज्बा है, तो दोनों मिलकर रिजल्ट को बढ़िया बनाएगा। जो रिकॉर्ड स्तर पर आपके अंग्रेजी में नंबर आते रहे हैं, चाहे बिहार टॉपर की बात करते हैं पंचानवे, लेकिन एक लड़का का छियानवे भी है, मार्क्स उसके इंग्लिश में ज़्यादा हो गए भले, लेकिन और विषय में थोड़े कम है, इसलिए बिहार टॉपर नहीं हो पाया। बिहार टॉपर पंचानवे है और नब्बे से पंचानवे के बीच तो बहुत सारे लड़के की हैं, और जहाँ तक हम लोग पचहत्तर से पंचानवे के बीच, छियानवे के बीच जो देते हैं इनाम, सबको सम्मानित करते हैं हर एक साल, तीन चार लाख रुपए खर्च आती है। ये भी हम करेंगे जून में, छोड़ेंगे नहीं। यहाँ की घोषणा घोषणा होती है, भले थोड़ा कम ज़्यादा समय के अनुसार और संख्या के अनुसार प्राइज में यानी कि नगद भुगतान में कमी बेशी आ सकती है, लेकिन और भी सम्मानित किट वगैरह वही मिलता है।
बाकी कैश या कैश के है ना जरिए आप कोर्स में एंट्री लेते हैं तो उसमें छूट, ये सारी चीज़ आपको फ़ायदा मिलता है। हम लोग चलते हैं सेवन क्वेश्चंस में, आप आ गए, ठीक है ना। तो लॉन्ग में आपने आया, उसके ऑप्शन में आपको मैचिंग और ट्रांसलेशंस हैं। इसके लास्ट में एक मात्र कॉम्प्रिहेंशन और संक्षेपण रहता है, उसी को प्रेसिस कहते हैं, प्रेसिस है ना, प्रेसिस राइटिंग। तो उसको राइटिंग करना छोटा एक तिहाई में, वो भी हम सिखाएंगे। ये सारे को संभालना है, पूरे सिलेबस जब संभालेंगे तब हंड्रेड बनाएंगे, तब ना आप 95, 96, 97, 98 जो भी हाईएस्ट उठेगा बिहार का वही मिलेगा ना। मान लो मैट्रिकुलेशंस में अभी जो भी चार सौ इक्यासी, चार सौ इक्यासी है ना, तिरासी की बात तो नहीं आप कर सकते। बिहार बोर्ड में कुछ ना कुछ मार्क्स कमते भी हैं, कटते भी हैं, लेकिन तो भी बहुत सुधरा है अपना बिहार, सबल बिहार हो रहा है। आइए अब हम चलते हैं, इसके बाद आपको सिलेबस के पाठ्यक्रम को दर्शाएंगे ताकि आप समझ जाइए। अब आप गौर से देखेंगे Matching Test के लिए फाइव मार्क्स के पूछते ही पूछते हैं एवरी ईयर। साइंस और कॉमर्स के लिए एक ही साथ परीक्षा होती है, एग्जामिनेशन होती है, एक ही सिटिंग, एक ही क्वेश्चन। लेकिन आर्ट्स वाले का अलग। अच्छा, ऐसा क्यों? क्योंकि लड़कों की संख्या भाषा में ज़्यादा हो जाती है, साइंस आर्ट्स कॉमर्स के सारे बच्चे हो जाते हैं, इसलिए आर्ट्स वाले को अलग दिन परीक्षा होती है। सिलेबस वही है, किताब वही है, पाठ्यक्रम वही है। मान लो तीन कविता कोई आपको छांट के पूछ दिया, जो बचा उससे पूछ दिया, एक आध कॉमन भी रहते हैं, तो उससे मतलब नहीं है, मतलब सिलेबस से है, पाठ्यक्रम पूछने से है। आपको भी वही चीज़ पूछ रहा है जो उनको पूछ रहा है। इसमें से कोई पांच आपको दे देगा, उसमें से पांच जो छठे उनको दे दिया। कभी-कभी एक दो कॉमन भी हो जाते हैं। नाम तो इतना ही है, रट लेंगे, समझिए सेट कर गया। और ये पांच नंबर आज आपका सिलेबस समझाने के क्रम में ही हो गया। और चैप्टर्स के नाम भी आप जान जाते हैं, कौन-कौन चैप्टर आपको पढ़ने हैं। पहला है sweetest love I don't go, ये कविता की नाम है, इसको लिखा है जॉन डन ने। इसी कविता में हम बताएंगे ओल्ड इंग्लिश का यूज कैसे था, ओल्ड स्पेलिंग बहुत सी भरमार है। इसके लिए एक सप्ताह हम आप लोग को टाइम देंगे, बीच में एक छोटी सी कविता चुन के पढ़ा देंगे और तब इसका जो आज शब्द हम थोड़ा सा दे रहे हैं उसको देखेंगे और भी शब्द लिखा देंगे तो उसको बढ़िया समझने में होगी। बड़ी सी कविता है, अच्छा लगेगा पढ़ने में, सारे हमारे भाषा आपके दिमाग में घुसेगी। अब आप इंग्लिश में बहुत कमज़ोर हैं, उसके लिए स्ट्रक्चर्स को धोएं, टेंसेस को धोएं, वर्ड्स को सजाएं, धीरे धीरे बढ़ जाना है, धीरे धीरे काबू में करना है। ये मेरी दोष नहीं है कि आपने सत्रह साल तक इंग्लिश क्यों नहीं पढ़ा। हमारे यहाँ तो आज आए हैं, आज आप चैनल पर आए हैं या ऑनलाइन क्लास के अलावे ऑफलाइन क्लास में इंटर में आते हैं, हमारे यहाँ कॉम्पिटिटिव में आते हैं इंटर के बाद, स्पीकिंग में आते हैं इंटर के बाद, यानी मैट्रिकुलेशन के पहले तो हमारा कोई वास्ता है नहीं। फिर भी इस बार ऑनलाइन के जरिए हम लोग सेवन एट नाइन टेन के लिए भी, बिगनर्स के लिए भी शुरू करने वाले हैं। अब आपके इस माध्यम से जन जन तक पहुंचेंगे, धीरे धीरे आपके घर घर में हम चाहते हैं अपना एक स्थान लें, बड़ों से आप आशीर्वाद लें और फिर इस समाज के आशीर्वाद से हम बढ़ते चलें। ठीक है, तो sweetest love I don't go, John Donne. Song of myself, अपने लोग सॉन्ग बोलते हैं, सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। ये myself, himself, herself स्वयं के अर्थ में आता है, according to subject reflexive pronoun में पढ़ाएंगे, नहीं ध्यान देंगे। सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ को लिखा वाल्ट व्हिटमैन, व्हाइटमैन नहीं Whitman. Now the leaves are falling fast, falling नहीं बोलोगे, फॉलिंग, ए डबल एल है ना, all, this is All India Radio, काल बाल फाल, फॉलिंग, अपने लोग फॉलिंग बोल देते हैं, धीरे धीरे सुधार करेंगे। Now the leaves are falling fast, W H R N, to autumn, इसका पूरा नाम था और टू आटम, आटमन ने कल पढ़ाए थे, एम के बाद एन, ध्यान देना है उस पर में, पीछे के चीज को, एपिसोड्स को देखते चलना है, उच्चारण वाला सबके लिए जरूरी है, प्रोनाउंसिएशन वाली। कल हमने साइलेंट लेटर कुछ पढ़ाया था, तो टू आटमन नहीं बोलोगे, आटम, एन साइलेंट, जॉन किट्स के द्वारा। एन एपिटाफ, एपिटाफ नहीं बोलेंगे, एपिटाफ, कब्र या समाधि पर लिखी खुदी हुई बातें। खैर मीनिंग तो हम बाद में पढ़ाने टाइम में बोलेंगे। अभी आप देखें वाल्टर डिला मेयर, डी अलग है, ला अलग है, मेयर, वाल्टर डिला मेयर, ठीक है ना। मेयर का मतलब घोड़ी, लेकिन नाम में आपको टाइटल में नहीं सटा देना घोड़ी, मीनिंग नहीं सटाने हैं। The soldier, soldier नहीं सोल्जर, है ना, Rupert Brooke, Rupert Brooke English के नाम है, इंग्लिश की तरह आप धीरे धीरे सीखें। उसके बाद है Macavity the mystery cat, Macavity in Macavity the mystery cat in Macavity. अब मिस्ट्री का मतलब रहस्य, मई रहस्य से भरा हुआ बिल्ली। एक बिलार की कहानी है, कविता के माध्यम से कवि ने बिलार का चित्रण किया है, बहुत ही अच्छी है, इंटरेस्टिंग कविता है। कोई भी कविता ऐसा नहीं है, कोई भी कहानी या प्रोसेक्शन ऐसा नहीं होगा जिसमें आपको इंटरेस्ट नहीं आए। Kumar Sir के क्लास में समझेंगे पूरा। अब वर्ड्स की कमी धीरे रट जाना है, बहादुर कर सकते हो तुम, है ना। दशरथ मांझी ने देखा अपनी पत्नी को थोड़ी सी दिक्कत, खोदते खोदते पहाड़ में सुरंग बना दिया, कई किलोमीटर का रास्ता को बचा दिया। जुनून रखो ना, विजयी तभी होगे जब अंदर से जुनून होगी। आओ ए फायर हिम, मैंने साइलेंट में बताया है, एम के बाद एन होता है तो फिर एन को क्या करेंगे, जिस तरह आटम में बताए थे हिम में साइलेंट करते बोल, बोलेंगे, उसको मूक वर्ड बोलते हैं, साइलेंट लेटर्स बोलते हैं, जिस पर जोड़ नहीं जाती है, जैसे टी एल के टाक, डब्ल्यू एल के वाक, इन्हें टालक वालक, इस तरह से साइलेंट लेटर में बीच में पढ़ाना पड़ा हमें। आप उसको देखते हुए तब इसकी कर लेते हैं आप सिलेबस। धीरे धीरे देखिए, हर एक चीज़ जरूरी है। सवा महीना की चीज़ जो है ना लगभग सभी को जरूरी होती है। वैसे इंग्लिश की ग्रामर ट्रांसलेशन कभी बूढ़े नहीं होते, कभी वो एक्सपायर नहीं करते। मैं बूढ़ा होता चल जा रहा हूँ, दस साल पंद्रह साल पहले मेरी वीडियो बनती, आप तक और आते यंग एज में, वैसा ही गाल फूला हुआ, पूरा शरीर भरा हुआ। अब तो मेरी उम्र कितनी है ये अंदाज आपको करना है। दस जून को मेरी बर्थडे होगी, एक्यूरेट उम्र यदि आप मेरे WhatsApp number seven seven six two nine eight three four zero zero पर भेजते हैं तो ट्वेंटी परसेंट से थर्टी परसेंट तक रिबेट मिलेगा आपको।
कोई भी ऑनलाइन क्लासेस में जो बाहरी बच्चे हैं, यहाँ के बच्चे को तो कुछ दूसरी चार्ज लगेगी नहीं, क्योंकि एक बार रजिस्ट्रेशन मेरे यहाँ हो जाते हैं, मैंने वादा किया है तो आपके तक पहुँचते रहूँगा मैं सालों भर। कोर्सेस मैं आपका देता रहूँगा जिसमें रजिस्ट्रेशन आपकी है। फायर हिम के एन दारू वाला। अब कहेंगे दारू वाला सर क्या है? दारू पीते हैं इसी बात नहीं, दारू वाला टाइटल है, ये पारसी थे धर्म से, पारसी लोग का टाइटल होता दारू वाला, डिब्बा वाला, पानी वाला, पोड़ी वाला, बाल्टा वाला, टिफिन वाला, ये सब टाइटल है। आप घबराएं नहीं, इनकी भी आप पढ़ेंगे। आग की स्तुति, आग से स्तुति कैसे किया। नौवां चैप्टर आपका है स्नेक, सांप। बहुत लंबी कविता है, सेवेंटी प्लस लाइन्स हैं, सत्तर से अधिक, लेकिन एक ही दिन में खत्म हो जाता है। पोएम सब एक दिन दूसरे दिन एक्सप्लेनेशन सब होते हुए खत्म, क्वेश्चन आंसर सब करवाते हुए चलेंगे। उसमें से भी इंपॉर्टेंट बाद में बता देंगे, इंपॉर्टेंट है यही बोर्ड में पूछेगा। अब इससे ज़्यादा क्या चाहिए, ठीक ना। आ जाओ, स्नेक को लिखा D H Lawrence. Lawrence title है, इंडिया में नहीं चलता, ठीक ना। जैसे आपको मुकेश लॉरेंस, दिनेश लॉरेंस, एक कुमार लॉरेंस नहीं, ये लॉरेंस टाइटल है इंग्लैंड की, ठीक ना। माय ग्रैंड मदर्स हाउस, मेरी दादी का घर, दादी माँ का घर, एस को लिखी कामला दास, इंडियन राइटर है, ठीक ना। हम लोग ये दस कविता के नाम को रट लिए, राइटर्स के नाम को देख लिए, इन्हीं में से पांच मैचिंग में रहेंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम आपके बगल में हो जाते हैं क्योंकि ज़रूरत आपको इसकी है। लेसन्स के नाम भी हो गए, सिलेबस भी मालूम हो गई, ऐसे में से मैचिंग पूछता है ये भी मालूम हो गई। अब एक लॉन्ग क्वेश्चन किसी का छांट सकते हैं, छठा क्वेश्चन में रहेगा लॉन्ग क्वेश्चन। तीनों किताब से एक एक समरी लिखने होते हैं, प्रोज पोएट्री के दो समरी और एक स्टोरी ऑफ इंग्लिश का लॉन्ग क्वेश्चंस, दो तीन में से चुनना है, सब में से कोई एक एक लिखना है। आप छोड़ सकते हो दो किताबें, एक मैचिंग बना लेना, एक ट्रांसलेशन और एक मात्र समरी किसी का लिखना है। बम बम, क्या बात कर रहे हो। चलें, चलो हम लोग अगले पेज की ओर चल रहे हैं और फिर आ रहे हैं प्रो सेक्शंस के लेसन्स को लेने के लिए, क्योंकि अब बुक सीरियली आपकी चलती रहेगी, है ना, सीरियल में आपको चलाते रहेंगे, आपकी भी संतुष्टि हो। बहुत सारे कहते हैं सर बुक बुक बुक, अरे मैंने बुक हाल ही में लिया था एक स्टोरी ऑफ इंग्लिश का, English as a world language, छोटी सी लेसन है, आप ओरिजिनल बुक में भी देखेंगे, सवा पेज की तो है ही, इसलिए मैंने उसे समाप्त कर दिया था। राइट, तीन ही क्वेश्चन थे, लेकिन उसके आधार पर मैं मैंने कहा था एक दिन स्पीच दूंगा, उसमें पाँच नंबर का वही लॉन्ग क्वेश्चन होता है, कैसे कहते हो इंटरनेशनल लैंग्वेज है, बात बना करके लंबी चौड़ी हम भाषण देंगे। आर्ट ऑफ बुक है, लेकिन हर एक साल पूछता है, उसी में से एक क्वेश्चन। आइए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में रहता है ये सब चीज़ रट लेंगे तो ऑथर का नाम या राइटर का नाम या लेखक का नाम और ये सब लेसन्स के नाम हो गए। इस लेसन हमने एक विशेषता दे डाल दिया है कि कौन सी क्या है, कौन सा एस्से है, कौन सा स्टोरी है, कौन सा स्पीच है या कौन सा ड्रामा है। इन सब चीज़ की आपकी आकलन हो जानी चाहिए, एक लिस्ट हरदम रहना चाहिए, प्रिंटिंग में भी मिलेगा और इससे दो तीन क्वेश्चन आपके बन जाएंगे ऑब्जेक्टिव्स, ठीक ना। तो आइए हम लोग चलते हैं। पहला है इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, भारतीय सभ्यता और संस्कृति महात्मा गांधी की है, जिसमें भारत के सभ्यता और संस्कृति पर काफ़ी फोकस किया गया है और उसकी तुलना की गई है यूरोपियन संस्कृति से, कितना उसका फास्ट लाइफ है और कितना हम लोग अच्छे हैं, कितना स्लो लाइफ में जीते हैं। लेकिन we are just following that culture, we want to be advanced, हम लोग एडवांस्ड होना चाहते हैं। No, we are the followers of western culture. Everybody is mad after anything और एनीबडी। प्रत्येक व्यक्ति किसी वस्तु या व्यक्ति के पीछे पागल है, चाहे धन के पीछे पागल है, सुंदरता के पीछे पागल है, नाम के पीछे पागल है। मैं भी तो पागल हूं आप ये घर घर तक जाने के लिए। आपका स्नेह, प्यार, आपका आशीर्वाद, भरोसा पाने के लिए मैं ये प्रयास कर रहा हूं, मेरी कोशिश हो रही है। बहुत सारे स्टेट में चला गया हूं, थोड़ा थोड़ा बहुत जगह से आते हैं व्हाट्सएप, बहुत सुकून सा लगता है कि मेरे को ये काम पहले करनी चाहिए, मैं देर हूँ लेकिन दुरुस्त हूँ। चलिए ठीक है, आइए हम लोग चलते हैं। इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर एक ऐसे है जिसको महात्मा गांधी ने लिखा है। दूसरा है भारत इज माय होम, एक स्पीच है, भाषण, एसएमएस निबंध, ये भाषण है जिसको डॉक्टर जाकिर हुसैन ने प्रेसिडेंट के रूप में शपथ जब लिया, ओथ जब लिया, तब इसने भाषण दिया था, उसी का अंश प्रकट किया गया है, उसी को दिया गया है। इसको आप लोग पढ़ेंगे, भाषण देना सीखेंगे, कैसे भाषण देना है, गर्मजोशी से कैसे बोलना है, सारे चीज़ हम देख रहे हैं। तीसरा देख रहे हैं ए पिंच ऑफ स्नफ, एक चुटकी नॉइस। नॉइस का मतलब होता है खैनी का बुरादा, स्नफ। बहुत बूढ़े लोग गांव घर में खैनी के बुरादे को सूंघते थे या थपते मारते थे, अच्छी ये क्या है, उनके नाक साफ करने का था चूर्ण, खैर जो भी हो, लेकिन ये स्नफ वो चिनौटी में रखते हैं। मनोहर मालगांवकर, आप देख रहे हैं ना, मनोहर मालगांवकर, इसने लिखा है बहुत इंडियन स्टाइल में कहानी को, बहुत ही अच्छा लगेगा, मार्मिक है। I have a dream, I have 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 भ नहीं बोलना, have, I have, I have a dream, शुद्ध ऐसा बोलना, आई हैव अ ड्रीम, मेरा एक सपना है। ये मार्टिन लूथर किंग जूनियर का एक स्पीच है, Martin Luther King junior, senior नहीं जूनियर, राइट ना, J R. Ideas that have helped mankind, ये एक एसे है, राइट ना। एसएमएस निबंध, इसको लिखा है बर्ट्रांड रसल, बहुत लोग रोजल बोलते हैं जी ना। तो हम लोग नाम के साथ इसको देखेंगे, साथ ये भी देख रहे हैं मैक्सिमम आपके एसेज हैं, उससे कम स्टोरी है तीन और दो ही स्पीच है। स्पीच कौन कौन सा है? अब ड्रीम एंड भारती my home. Story कौन कौन सा है? प्रिंस ऑफ स्नफ, आने वाला है द आर्टिस्ट या एन आर्टिस्ट और द अर्थ, ये तीन कहानी है। एक ड्रामा है a marriage proposal. Marriage proposal बहुत ही इंटरेस्टिंग रशियन राइटर का ड्रामा है, आप उसको भी पढ़ेंगे बढ़िया से। आइए द आर्टिस्ट स्टोरी है सिगानाया, नौवा नहीं बोल देना है, ये चूंकि जापानीज राइटर हैं, जापानी नाम है। And a child is born ऐसे है जर्मन ग्रे, राइट ना, गियर नहीं बोल देना है। And how free the press ऐसे है, निबंध है, Dorothy L Sayers, Dorothy L Sayers, देखते हो ना। अब हम आगे के लेसन्स में आ रहे हैं, चूंकि ग्यारह लेसन्स हैं, इनके बाद स्टोरी ऑफ इंग्लिश के भी लेसन्स को बता देते हैं ताकि आपको धैर्य रहे। कई क्वेश्चंस आते हैं, सर क्या क्या पढ़ने हैं किताब में, कौन कौन सी किताब है। दो किताब बहुत लोग प्रोज पोएट्री रेनबो नंबर टू जानते हैं, स्टोरी ऑफ इंग्लिश को उड़ा देते हैं। जी नहीं, पंद्रह पंद्रह नंबर का तीनों सेक्शन है, पैंतालीस नंबर। आइए हम लोग देखते हैं द अर्थ, ये भी कहानी है एच ई बेट्स इंग्लैंड के हैं। India through a traveller's eyes, Pearl S Buck American writer है। जब आई थी भारत और यहाँ अतिथि सत्कार को देखकर को दंग रह गई। She was very much pleased to see the Indian style of eating. Indian style of eating को देखकर बहुत ज़्यादा प्लीज्ड हो गई थी, because the food was served on fresh green banana leaves and water in earthen pot. ठीक ना, वो जब देखी यहाँ इतना आदर सत्कार से केला के पत्ता पर खिलाया गया था उनको और चुकिया में पानी दी गई थी, गदगद रह गई थी। वो लोग चम्मच कांटा से खाती है ना, चाकू से, हाथ से खाना पड़ा था, बहुत खाली थी, बहुत मस्त हो गई थी। और सबसे ज़्यादा देखी कि बूढ़े लोग की सेवा इंडियंस लोग जितने करते हैं, छोटे लोग, उतना कहीं नहीं है, पूरे विदेशों में नहीं है। तो भारत की सभ्यता संस्कृति कुछ मामलों में सबसे बढ़ के है, सबसे हट के है। यहाँ सबसे ज़्यादा स्नेह, सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट। आज भी हमारे यहाँ पैर छूने की प्रथा है। ओ देखते हो ना, अर्थिंग लेते हो, ऊपर से एंटीना है, छतरी लग जाती है, आशीर्वाद। ये कहीं नहीं है। हरी जगह गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, है ना, झटकार रहा है और बोल रहा है, लगता है शरीर में ऐठन आ गई। और हम लोग भी उसी भाषा की कमाई खाते हैं, थोड़ी बहुत आदत है, परंतु इंडियन संस्कार छोड़ते नहीं हैं, हर एक चीज़ को साथ लेकर चलते हैं। आइए अ मैरिज प्रपोजल, ये मैरिज प्रपोजल है एंटन चेखव, ये एंटन चेखव रशियन राइटर हैं। तो आपने रूस के राइटर को देखा, जापान के राइटर को देखा, इंडिया के राइटर को देखा, ब्रिटेन के राइटर को देखा, हर एक देश के राइटर को देखेंगे, अलग अलग पढ़ेंगे, इसका नाम और राइटर का नाम और बीच में दिया हुआ जो एसेज है या फिर ड्रामा है, जैसे मैंने मैरिज प्रपोजल के बारे में नहीं लिखा, यहाँ पर लिख देता हूँ, ये एक ड्रामा है, ये एक एसे है, ठीक है ना, ये एसे है, जगह की कमी के कारण छोड़ दिया था। मैरिज प्रपोजल जो है ये एक ड्रामा है, D R A M A drama, यानी ड्रामा में भी कॉमेडी है, सुखांत नाटक है। Comedy it leads to happy conclusion, जिसके अंत में आप देखते हैं हैप्पी हैप्पी मोमेंट होते हैं अंत तक, it leads to happy moments, happy conclusion, ठीक ना, खुशी खुशी। कॉमेडियन फिल्म बहुत सारे देखा होगा, जैसे अक्षय कुमार का, गोविंदा वगैरह का। अब कितना हम मैं वर्णन करूं, लेकिन हर एक चीज़ से आप मस्त रहो, पढ़ो, पर्सनालिटी डेवलप करो, चाहे राजनीति का मामला हो, फिल्म्स के मामले हो, हर एक चीज़ से थोड़ा रखो। जीएस में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, थोड़ा थोड़ा रखो, लगाओ, राइट ना। जीएस में हर एक विषय ऑलराउंडर तुम्हें होना पड़ेगा। आगे आओ, हम लोग देखते हैं प्लस टू के बिहार बोर्ड में स्टडी ऑफ इंग्लिश का भी एक अपना महत्व है, जिससे थोड़े ऑब्जेक्टिव्स पूछे जाते हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और लॉन्ग क्वेश्चंस भी। मैंने उपाय बताया था, प्रोज के लॉन्ग और स्टडी ऑफ इंग्लिश के लॉन्ग को आप छोड़ सकते हो। छोड़ोगे तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, मैचिंग बनाना पड़ेगा। मैचिंग तो बनाना ही बनाना, पाँच में पाँच नंबर मिलता है, एक भी कटेगा नहीं। किसी लॉन्ग को लिखोगे तो उसमें पाँच में चार मिलेगा, साढ़े तीन मिलेगा, तीन मिलेगा। इसलिए मैचिंग को बनाना, पाँच ट्रांसलेशन हो गई तो आप प्रोज के भी समरी को छोड़ दो, केवल एक पोएम के समरी को ज़्यादा रखो, क्योंकि एक्सप्लेनेशंस भी उससे बनेंगे, शॉर्ट भी। पढ़ना तो सबको है, मैं पढ़ा सब रहा हूँ लेसन्स, लेकिन आपको तैयारी में काट लेना होगा, ग्रामर में काटने के लिए नहीं कर रहा हूँ। एक में एक नंबर उससे मिल जाएगा सारे ऑब्जेक्टिव्स में, फिफ्टी तो ऑब्जेक्टिव हो गए, फिफ्टी सब्जेक्टिव हो गए, बढ़िया से लेना है, छोड़ना नहीं है। आओ, तो इसमें आपके सिक्स टॉपिक्स हैं। English as a world language एक छोटी सी टॉपिक थी, मैंने इसे पहले पढ़ा दिया। क्रमबद्ध ढंग से आपके अलग होते हैं, परंतु पढ़ाना कैसे है, समझेंगे कैसे, तो पहले इंग्लिश वर्ल्ड लैंग्वेज क्यों कहा गया ये मैंने पढ़ा दिया। उससे एक ऑब्जेक्टिव या एक छोटी क्वेश्चन दो नंबर की रहती है, और फिर एक स्पीच इसी पर आधारित देंगे जो पाँच नंबर के लिए होगा, लेकिन पाँच नंबर नहीं लिखना, उसके बदले मैचिंग बनानी है, राइट ना। अब आ जाओ, हम आपको अगले चरण में ले चलेंगे ओल्ड इंग्लिश। ये जो हम लोग अंग्रेजी बोल रहे हैं बहुत दिनों की नहीं है, चार सौ उनचास ईस्वी से इंग्लिश शुरू ही हुई थी। अब पंद्रह सौ से जो हम लोग इंग्लिश बोल रहे हैं पंद्रह सौ ईस्वी से, वो मॉडर्न इंग्लिश है।
ठीक ना। इसलिए सारे हम व्याख्यान करेंगे ओल्ड इंग्लिश के बारे में, मिडिल इंग्लिश में इसका डेवलपमेंट कैसे हुआ, प्रिंटिंग प्रेस वगैरह कैसे आए, कैसे फैला, कौन कौन से राइटर्स इसमें आए, ये सब मैं बताऊंगा। कैसे बावल शिफ्टिंग हुआ, इसको तो अंधयुग कहा गया था, डार्क एज, इसमें कोई डेवलपमेंट नहीं हुई थी। जिस तरह अपने कोरिया लोग बोलता है ना, उसी जर्मनिक लैंग्वेज थी। फिर विलाज लोग इंग्लैंड के पास गया ये भाषा, और धीरे धीरे विश्व का भाषा बन गया, वर्ल्ड लैंग्वेज हो गया। इसलिए मुझे ध्यान देना ना पड़ेगा आप लोग को, आप लोग को भी ध्यान देना होगा कि कोई चीज़ आपसे जुदा नहीं है। ये सारे लेसन्स पढ़ेंगे तो आपको ज्ञान भी होगा, मॉडर्न इंग्लिश क्या है, मिडिल इंग्लिश क्या है, ओल्ड इंग्लिश क्या है, व्याख्यान हमारी होगी अगले चरण में। स्टोरी ऑफ ड्रामा ऐसा पढ़ेंगे, ड्रामा क्या है, ड्रामा कितने प्रकार के होते हैं, ड्रामा में एलिमेंट्स कौन कौन से हैं, ड्रामा के स्ट्रक्चर्स कौन कौन से हैं, और कौन कौन ड्रामाटिस्ट ने कौन कौन ड्रामा को लिखा, कुछ को नाम रखना होगा। इससे एक नंबर के क्वेश्चंस भी बनते हैं, दो नंबर के कभी कभी छोटे क्वेश्चन भी होते हैं, राइट the dramatic elements या what is drama, drama में फार्स क्या है, कॉमेडी क्या है, ट्रेजेडी क्या है, ट्रेजी कॉमेडी क्या है, ये सारी चीज़ आपको पूछा जाएगा। इसके लिए आप तैयारी करेंगे। और स्टोरी ऑफ नॉवल, नॉवेल नहीं बोलना, नॉवल। ये नॉवल को क्या करेंगे हम लोग, इसमें नॉवल है नहीं, पहले था 50 मार्क्स में डेविड कॉपरफील्ड उसकी पूरी जीवनी को पढ़ते थे, पूरे नॉवल को पढ़ते थे। नॉवल ये है नहीं, नॉवल की कहानी है, यानी नॉवल की शुरुआत कहाँ से हुई, हिस्टोरिकल नॉवल कब आए, और रोमांटिक नॉवल कैसे शुरू हुआ, ग्रीक रोमांसेस की चर्चा हम लोग उसमें पढ़ेंगे। ये सारे चीज़ का ज्ञान होगा। भाषा माध्यम है, प्रस्फुटन होगा, बोलने की शक्ति बढ़ेगी, भाषा ज़्यादा होगा तो। भाषा ही तो पूरे देश पर में, पूरी दुनिया पर राज करता है। भाषा को स्ट्रांग कीजिए, जितनी एक्सप्रेशंस होगी उतने बढ़िया होगा। धीरे धीरे बढ़ाइए, बढ़ जाएगा। अब आप ध्यान देंगे, नोट सबसे अधिक पोएट्री पर ध्यान देना है बच्चे मास के लिए, तो उससे सारे सेक्शन सब ज़्यादा बनेंगे। उसके बाद थोड़े से शॉर्ट एक्सप्लेनेशन के लिए हल्के प्रोज सुन लेंगे, कहानी सबकी, समरी सबकी, लिखना नहीं है समरी, शॉर्ट की समझ के लिए थोड़ी सी, और एक्सप्लेनेशन तो लिखना हम तरीका सिखा देंगे, कोई लाइन कैसे होगा और कैसे आप एक्सप्लेन करोगे। स्टोरी ऑफ इंग्लिश पर सबसे कम ध्यान देना है, पढ़ना सब पर है हल्का हल्का। एक लड़का ने कहा था सर इसे इतने ऑब्जेक्टिव काफ़ी दिया, एक ही बाहर से नहीं पूछेगा, किताब में भी देखोगे तीन ही क्वेश्चन हैं, आउट ऑफ जो पूछेंगे उसको हम अलग से बताएंगे, राइटिंग एबिलिटी अलग से बताएंगे। आपको ध्यान रखना है, सिलेबस मिलाना है, उसके गवर्नमेंट आपकी नवंबर दिसंबर में जब मॉडल क्वेश्चन छोड़ेंगे उससे मिला लोगे, कहोगे सर वही है, यही तो खूबी है कुमार में। आइए हम लोग लेते हैं अंतिम चरण पर हमने कहा था कुछ शब्द का दर्शन मैं करवाऊंगा, क्योंकि बुक्स आपके पोएम्स खुलेंगे। तो sweetest love I don't go वो लेसन है पहला आपका, आपने लिस्ट में देखा था, जॉन डन के द्वारा लिखी गई थी। इसे सोलहवीं शताब्दी के कुछ शब्दों को यूज किया गया था। मैंने गाना गाया था अभी हाल में, बहुत टाइम में पहले आठ दस साल हो गया या बारह साल, उस टाइम एक गाना चल रहा था why this call दी, है ना। ये बहुत ही फेमस हुई थी, लोग भी इसका मीनिंग नहीं समझ रहे थे लेकिन झूम रहे थे। और इसमें तेलुगु, तमिल और प्लस ओल्ड इंग्लिश का यूज किया गया है। वो तो कोई कभी भी हिट हो जाएगा यदि आप उसको ठीक से सुन लेते हैं, ठीक से देख लेते हैं, समझे ना समझें, उसको आप क्रिएट बना सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले sweetest love I don't go, ये लव का मतलब प्यार भी होता है। ओ my love, oh my dear, oh my darling, oh my honey, ये प्रेमिका के लिए भी यूज किया जाता है। तो जॉन डन के हम जब पढ़ाएंगे तब उस दिन आप देखेंगे लेक्चर कैसे वो प्रेमिका रूपी पत्नी को कैसे कैसे कहते हैं, वो जीवन के क्षण को भोग लेना चाहते हैं, जुदा नहीं होना होने का मन है उनका, और कहते हैं शायद तुमसे फिटर लव मुझे कोई मिलेगा भी नहीं। हम लोग पढ़ेंगे अगली कड़ी में एक सप्ताह के बाद, तब तक एक छोटी सी कविता बीच में लेंगे, इन शब्दों को आप लोग देख लेंगे। ये नहीं जो मिसप्रिंट ही मिसप्रिंट है किताब में, जी नहीं। अब आप देखो अभी के इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं मॉडर्न इंग्लिश में ग, जे ग, लेकिन पहले बोलते थे जी आई ग, स्पेलिंग में अंतर है। अभी बोलते हैं मी, पहले लिखा था मी, किताब में ये होगा मी। ये सारे ओल्ड इंग्लिश हैं, आपको मॉडर्न देखना है। सन, सन ने क्या है, फियर, फियर है, he double E, we double E, अब वी नहीं चलता, अब इधर वाला चलता है मॉडर्न। विंड डे यानी wind, wind day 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 एक लगा दिया ई, तो ए या ई नहीं बोलना है, लेकिन आप स्पेलिंग में अंतर देख रहे हैं। सेल्फ, ये स्पेलिंग चलती है, ये नहीं, ये नहीं सेल्फ है। आइए कुछ और शब्द हैं। बिलीव का देखिए, B L I V believe, ये मॉडर्न इंग्लिश है, बिलीव है, ऐसा नहीं बोलना है। स्पेलिंग में सिर्फ अंतर है ओल्ड एंड मॉडर्न। मॉडर्न को मॉडर्न कहते हैं। आप देखिए लवस्ट लव्स, सेस्ट सेज, सॉल, ये स्पेलिंग दी या दाव यू के लिए सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस में, हाफ वेपस्ट वेप्स, और मैंने हम लोग बोलते हैं आवा, ठीक है ना। अब देखते हो आरे रे एगो ए एक्स्ट्रा है, ई हरदम कट जाएगा और कुछ शब्द नया है उसको देख लेना है। ये सारे स्वीटेस्ट लव में आएगा। डाई, अब होता डी आई डाई। इन शब्दों को आपने देखने के बाद अपने मन में ये विश्वास लाया होगा कि इस तरह सब चीज़ हम अलग अलग करके कूट पीस करके देंगे, शायद आपको हल्का लगेगा। आने वाला दिन फिर आपका पोएम से होगा और फिर उसमें आप सुखमय स्थिति में आएंगे, समझेंगे। ये वादा हंड्रेड टाइम्स थाउजेंड टाइम्स रहेगा। अब आपकी राइटिंग एबिलिटी एकाएक नहीं सुधर सकती है, मैंने कहा था, The day will come, it will be okay, but you'll have to labor. Okay? Remember करो कुछ वर्ड्स को, ट्रांसलेशन को बार बार देखो, बार बार वीडियो देखो। कम मसाले हैं, बुक्स बहुत जल्दी हम लोग तैयारी कर रहे हैं, हमारे एक्सपर्ट्स जुड़े हुए हैं आपके काम पर में, थोड़ी टाइम तो लगेगी। तो इसकी पहले से हम लोग भूमिका नहीं बनाए थे कि ऑनलाइन के लिए पीडीएफ कैसे बनवाएंगे, क्या करेंगे, समय टाइम लग रहा है, है ना। आपके ऑनलाइन भी आप ले सकते हैं, ऑफलाइन भी ले सकते हैं। कहीं अमेजन से बातचीत हो रही है, कहीं उनसे बातचीत सफल रही तो अमेजन के माध्यम से भी आप ले सकते हैं। सारे सिस्टम्स को जोड़ा जा रहा है ताकि आपकी दुविधा और दिक्कतें दूर हो जाए। धन्यवाद। हम लोग लेंगे ब्रेक और फिर मिलते हैं एक पोएम के साथ अगले दिन। Bye bye.